खुशखबरी खुशखबरी। दोस्तों, दस हज़ार तक का रिफंड देना Pacl india limited के पीड़ित निवेशकों को सेबी ने चालू कर दिया है। नमस्कार और आदाब दोस्तों, मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं एस टी news Tv. जैसे कि आप जानते हैं कि हम सभी Pacl india limited की हर एक जानकारी आप तक लेकर आते हैं। दोस्तों, आज जो हम आपके लिए जानकारी लेकर आए हैं वो ये है कि Pacl india limited ने दस हज़ार रुपये तक का रिफंड देना स्टार्ट कर दिया है। इसका जीता जागता सबूत आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जिसमें साफ दिख रहा है कि नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की ऑन सत्ताईस अगस्त 2020 को यूटी नंबर तीस तीस साठ छः सौ पिचासी एक्सिस बैंक द्वारा ये निवेशक के खाते में भेजा गया है। तो दोस्तों, ये बड़ी खबर जो आपके लिए हम लेकर आए हैं वो सिर्फ इसलिए लेकर आए हैं कि सभी निवेशक ये जानना चाह रहे थे कि रिफ़ंड प्रक्रिया में कुछ बढ़ोतरी हुई कि नहीं। तो दोस्तों, यहाँ पर कुछ बढ़ोतरी होती नज़र आ रही है, यानी कि अब तक आठ हज़ार का प्रोसीजर चालू किया हुआ था, तो अब दस हज़ार तक का प्रोसीजर यहाँ पर चालू कर दिया गया है। दोस्तों, इसी तरीके से धीरे धीरे निवेशकों का रिफ़ंड अगर बढ़ता रहा तो हो सकता है 2021 के लास्ट तक बीस हज़ार तक का रिफ़ंड मिलना शुरू हो जाए। एक आशंका है, एक वो क्या कहते हैं, हमने एक आइडिया से कह रहे हैं, पक्का कंफर्म नहीं बता रहे कि ये 2021 में बीस हज़ार तक के रिफ़ंड वालों का मिलना शुरू होगा कि नहीं। लेकिन जिस तरीके से इनकी ये हर दो महीने बाद दो हज़ार रुपये बढ़ा रहे हैं, इस हिसाब से जो हमने कैलकुलेशन लगाई वो यही है कि 2021 में हो सकता है बीस हज़ार तक के निवेशकों का रिफ़ंड देना शुरू कर दिया जाए। लेकिन ये रिफ़ंड कितने निवेशकों को मिल पा रहा है और कितने को नहीं है, हम भी अच्छी तरीके से जानते हैं, क्योंकि अभी तक दो ढाई हज़ार, दो ढाई हज़ार, पाँच सात हज़ार तक के निवेशकों का पैसा सभी के अकाउंट में नहीं आया, क्योंकि कुछ निवेशकों का कहना यह है कि हमारे सभी कैप्चे वगैरह सब कुछ सबमिट सही तरीके से भर दिए गए थे, जो भी ये ऑनलाइन प्रोसीजर के हिसाब से बॉन्ड सबमिट कराए थे, सारे डॉक्यूमेंट लगाए थे, लेकिन सब कुछ सही भरने के बावजूद भी हमारे किसी भी खाते में पैसे नहीं आए। ये एक दो का कहना नहीं है, ना जाने कितने हमारे क्षेत्रीय निवेशक हैं जिनका यही कहना है कि अभी तक हमारे खाते में एक फूटी कौड़ी भी नहीं आई। तो दोस्तों, कहने का मतलब ये है, एक अनार सौ बिना बीमार वाली एक कहावत है। नौ हज़ार नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का अगर इक्का दुक्का कोई किसी को पेमेंट कर भी दिया गया है तो दोस्तों ये न समझो कि सभी निवेशकों का पैसा मिल जाएगा, क्योंकि जो हम इस वक्त न्यूज़ हमारे पास आ रही है लोगों की, वो यही आ रही है कि हम लोगों का अभी तक नहीं आया जो सात आठ हज़ार और पाँच हज़ार या ढाई हज़ार के निवेशक थे। तो दोस्तों ऐसे में ऐसा लगता है कि सभी निवेशकों को पैसा नहीं मिल पाएगा, कुछ ही खुश नसीब निवेशक होंगे जिनको सही और पूरी पेमेंट मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर इस वक्त परेशानी यह है कि आर एम लोढ़ा या सेबी विभाग ये नहीं बताने को राज़ी कि एफडी वालों का पैसा जो है वो पूरा मिलेगा या उन्हें विद ब्याज मिलेगा। जिनकी एफडी पूरी हो गई, हम बात उनकी कर रहे हैं, जिनकी आधी अधूरी है उन्हें तो ये जमा धन ही देंगे। लेकिन जिन निवेशकों का 2014 से एफ डी आर डी पूरी हो गई थी, जिनका बॉन्ड ऑफिस में जमा है, तो उनको तो पूरा पैसा मिलना चाहिए। भले ही अपने जो छः साल के बाद प्रोसीजर इन्होंने चालू किया, इसमें एक पाँच साल से भी ऊपर का जो गैप यहाँ पर लगा, तो इसमें पैसा जो पाँच साल में डबल हो जाता है, तो यहाँ पर एक नुकसान निवेशकों को दिख रहा है। क्योंकि अगर किसी का एक लाख रुपया था तो वो 2014 में बॉन्ड जमा कर दिया था उसने और वो पूरा समय पूरा हो गया था। तो अब रही बात सवा पाँच साल की, तो इस इस सवा पाँच और छः साल का पैसा कौन देगा? यानी कि अगर आपने एक हज़ार रुपया जमा किया और उसके दो हज़ार बन गए और दो हज़ार जो बने वो समय अवधि उस वक्त पूरी हो गई थी जब सेबी विभाग ने ये सारे खाते बंद करे थे। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि निवेशकों के सामने इस वक्त बहुत बड़ी परेशानी है। इस परेशानी को निवेशक ही समझ सकता है। हमारा काम केवल।